सभी का स्वागत है। मेरा नाम दीक्षा नेगी है। मैं ऑनलाइन एजुकेटर, यूट्यूबर और कंटेंट राइटर हूँ। मैंने बी इकोनॉमिक्स और मास्टर्स किया है पॉलिटिकल साइंस में। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो आप मेरे को दीक्षा नेगी 306 में फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। मेरे फेसबुक पेज भी फॉलो कर सकते हैं at the rate Diksha two one zero seven. Video की शुरुआत करने से पहले मैं आपको MM Academy App के बारे में बताना चाहती हूँ। इस ऐप में आपको UPSC और अदर गवर्नमेंट एग्जाम से रिलेटेड बहुत सारे कोर्सेज देखने को मिलेंगे, like modern history, geography, ancient history, Indian polity, ethics, current affairs का कोर्स भी शुरू हो चुका है। सबसे खास बात इस ऐप की ये है कि यहाँ पे आपको सबसे जो हाईएस्ट क्वालिटी का मटेरियल होगा वो प्रोवाइड किया जाएगा और उस मटेरियल को आप जब मन चाहे पीडीएफ फाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज हम चैप्टर 4 करेंगे India Year Book की, जो कि है एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर भी थोड़ा सा वाइड है तो इसको हम समझने के लिए दो लेक्चर्स भी कंप्लीट करेंगे। आज हम पहला लेक्चर यहाँ पे करेंगे। तो बेसिकली अगर हम बात करें एग्रीकल्चर की, तो एग्रीकल्चर इंडिया इंडिया की इकोनॉमी का एक सबसे इम्पॉर्टेंट हिस्सा है, one of the important sector है। तो अगर 2011 के सेंसस के हिसाब से देखें तो 2011 के सेंसस में ये हमें पता चला कि जो एग्रीकल्चर है वो इंडिया की इकोनॉमी, अगर हम बात करें तो हमारी जो इंडिया में पॉपुलेशन है, हमारी इंडिया की पॉपुलेशन के 54.6% जो लोग हैं वो अभी भी एग्रीकल्चर एक्टिविटी में एंगेज्ड है या एग्रीकल्चर रिलेटेड एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, अराउंड 54.6%। वहीं अगर हम बात करें तो 2016-17 की बात करें तो उस साल जो ग्रॉस वैल्यू एडेड होता है, ये आपने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा, तो ग्रॉस वैल्यू एडेड का 17.4% किसका कंट्रीब्यूशन था, एग्रीकल्चर का था। तो सिंस एग्रीकल्चर की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, इस वजह से इसको और इम्प्रूव करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत सारे ऐसे अलग-अलग स्कीम्स शुरू की, ऐसे ऐसे अलग-अलग चीज़ें शुरू करी जिससे हम अपने एग्रीकल्चर सेक्टर का और ज़्यादा सस्टेनेबल डेवलपमेंट कर सके। तो उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट देखेंगे। तो जैसे सॉइल की फर्टिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए गवर्नमेंट ने शुरू किया soil health card, soil health scheme. अगर आपको ये समझना है कि सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम क्या है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, इसको भी हम अलग लेक्चर में कवर कर सकते हैं। Then government ने जो हमारी इरिगेशन सिस्टम जो होता है उसको और एफिशिएंट करने के लिए, वाटर की एफिशिएंसी इंक्रीज़ करने के लिए एक स्कीम की शुरुआत करी जिसको बोलते हैं प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। ऑर्गेनिक फार्मिंग को बूस्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने शुरू करी परंपरागत कृषि विकास योजना। एंड गवर्नमेंट ने क्या किया, फार्मर्स की जो इनकम है उसको और एक बूस्ट मिले उसके लिए एक यूनिफाइड यानी कि सिंगल नेशनल मार्केट की शुरुआत करी, एग्रीकल्चर मार्केट जिसको बोलते हैं नैम, नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट की शुरुआत करी। ये ऑनलाइन मार्केट सिस्टम है। उसके बाद गवर्नमेंट ने शुरू करी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना शुरू करी, जिसके लिए एग्रीकल्चर सेक्टर में जैसे कोई भी लॉसेस होते थे फार्मर्स को, उन वो जो रिस्क होता है उस रिस्क को मिटिगेट करने को, उस रिस्क को कम करने के लिए गवर्नमेंट ने इसकी शुरुआत करी। दो हज़ार छः, दो हज़ार सोलह के खरीफ सीजन से इसकी शुरुआत हुई थी। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना ये एक इंश्योरेंस स्कीम है।
तो देखिए पहले अगर हम बात करें, आ, हम बात करेंगे एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री की, तो मिनिस्ट्री, एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री जो है इसके अंदर तीन डिपार्टमेंट्स आते हैं। एक डिपार्टमेंट है agri department of agriculture cooperation and farmers welfare, second है department of animal husbandry dairy and fisheries, third है department of agriculture research and education. ये तीनों ही डिपार्टमेंट इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको ये याद रखने हैं। अगर हम प्रोडक्शन की बात करें तो 2017 में हमारा मानसून काफ़ी अच्छा हुआ और गवर्नमेंट ने बहुत अच्छी अच्छी स्कीम्स लेके आई थी। तो गवर्नमेंट की डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसी इनिशिएटिव्स की वजह से हमने प्रोडक्शन में, फूड ग्रेन के प्रोडक्शन में एक इंक्रीज़ देखा था, एक हमने अचीवमेंट देखी थी। तो according to fourth advance estimate, देखिए हर साल फूड ग्रेन्स का एस्टीमेट किया जाता है कि कितना प्रोडक्शन हुआ है। तो 2017-18 का जो एस्टीमेट था वो फोर्थ एडवांस एस्टीमेट था। उसके हिसाब से हमारी कंट्री का जो टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन था वो एस्टिमेटेड अराउंड है 284.83 मिलियन टन्स हुआ था, जो कि 2016-17 से हम कंपेयर करें तो उससे काफ़ी ज़्यादा था। 2017-18 का जो प्रोडक्शन था अगर हम देखें तो पिछले इसके पाँच सालों से कंपेयर करें, यानी कि 2012 से 2017 तक हम कंपेयर करें पिछले पाँच सालों का, तो हमारा कितना इंक्रीज़ हुआ था प्रोडक्शन में, 24.66 मिलियन टन्स का इंक्रीज़ देखने को मिला था। एंड ये क्यों हुआ? Because of different policy initiatives of the government. साथ ही साथ में हमारा काफ़ी अच्छा मानसून देखने को मिला। नेशनल पॉलिसी फॉर फार्मर्स, 2007 में गवर्नमेंट ने नेशनल पॉलिसी शुरू करी फार्मर्स के लिए। इसके अंदर बहुत सारी देखिए अलग अलग स्कीम्स है जिसको अलग अलग मिनिस्ट्रीज, अलग अलग मिनिस्ट्रीज और अलग अलग गवर्नमेंट के अंदर, गवर्नमेंट के जो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं उनके अंदर एग्जीक्यूट की जाती हैं डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसीज़ है। सॉरी, इस पॉलिसी के अंदर बहुत सारी अलग अलग स्कीम्स है जो अलग अलग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स और अलग अलग मिनिस्ट्रीज उसको एग्जीक्यूट करती हैं। इसमें से कुछ कुछ जैसे हम देखेंगे, कुछ मेजर प्रोग्राम्स हम यहाँ पे देखेंगे। तो हम पहले देखेंगे प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, जिसका जिसका एक ऑब्जेक्टिव है हर खेत को पानी, मोर क्रॉप पर ड्रॉप। तो बेसिकली यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा तो ये किस चीज़ से रिलेटेड है, इरिगेशन से रिलेटेड है। 2015-16 से लेके 2019-20 तक की ये स्कीम थी, पाँच साल के लिए इसको शुरुआत करी गई थी with the total investment fifty thousand crore, यानी कि इस स्कीम को पाँच साल के लिए पचास हज़ार करोड़ क्या इसका इन्वेस्टमेंट स्ट्रक्चर रखा गया। अगर ऑब्जेक्टिव की बात करें तो इस जो स्कीम थी इसके ऑब्जेक्टिव ये था कि फील्ड लेवल में हमें इरिगेशन को क्या करना है, इरिगेशन को ज़्यादा उनमें इन्वेस्टमेंट करना है। इरिगेशन को और इम्प्रूव करने के लिए हमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है। हमारा जो कल्टीवेबल एरिया है, ज़्यादा से ज़्यादा कल्टीवेशन एरिया को हमें इरिगेशन के अंदर लेके आना है, क्योंकि देखिए हमारे इंडिया में अभी बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे इरिगेशन फैसिलिटीज़ इतनी नहीं है, जिसकी वजह से हमारा जो प्रोडक्शन है या फार्मर्स हैं उनका इतना ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं हो पाता है because less irrigation facilities are available to the farmers. तो इस वजह से हम ज़्यादा से ज़्यादा कल्टीवेबल एरिया को इरिगेशन के अंदर लेके आ सके, तो ये स्कीम की शुरुआत करी गई। साथ ही साथ हमारे जो पानी के यूज़ होता है वो काफ़ी ज़्यादा वेस्ट होता है, तो वो वेस्ट कम हो, वाटर का यूज़ की ज़्यादा एफिशिएंसी हो, ये भी इसका एक एम है। साथ ही साथ पर ड्रॉप मोर क्रॉप, यानी कि हम एक ड्रॉप में ज़्यादा क्रॉप को ऑक्यूपाई कर सके, यानी कि वाटर की एफिशिएंसी बढ़ा सके। हम प्रिसाइज इरिगेशन सिस्टम शुरू करेंगे, यानी कि साथ ही साथ में पानी को सेव करेंगे और ट्राई करेंगे। जैसे आपने वो ड्रॉप सिस्टम देखा होगा जिसमें क्या होता है कि वो स्प्रिंकलर्स लगे होते हैं जिससे ज़्यादा एरिया कवर होता है और बहुत कम पानी यूज़ होता है। तो ऐसी अलग अलग जो इरिगेशन सिस्टम है उसको हम एग्जीक्यूट करेंगे सो that हम पानी को at the same time save कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा इरिगेटेड फील्ड को कवर कर सकें। एंड साथ ही साथ हमें क्या करना है, अपने वाटर कंजर्वेशन प्रैक्टिसेस को सस्टेनेबल वे में प्रमोट करना है। बेसिकली ये इसकी स्कीम की ऑब्जेक्टिव था। तो आपको कवर हो गया होगा, समझ में आ गया कि क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा खेत को पानी देना है और हमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी को क्या करना है, सेव करना है। तो मोर क्रॉप पर ड्रॉप, ये जो ये जो स्कीम है इसको ministry of water resources river development Ganga rejuvenation ने शुरुआत करी थी। एंड अगर इसका ये जो कंपोनेंट है पर ड्रॉप मोर क्रॉप वाला ये जो कंपोनेंट है इसको कौन देखता है, ये आता है department of agriculture cooperation and farmers welfare के अंदर ये आता है। <clears throat> एग्रीकल्चर क्रेडिट की बात करें तो देखिए एग्रीकल्चर क्रेडिट, अब देखिए फार, फार्मर्स हमारे पे मोस्टली जो हैं, बहुत कम फार्मर्स ऐसे हैं जो कि ज़्यादा रिच फार्मर्स हैं। मोस्टली हमारे यहाँ पे जो जो फार्मर्स हैं they are very poor marginalised farmers हैं, उनके पास इतना क्रेडिट और फैसिलिटीज़ नहीं होती, उनके पास इतने पैसे अवेलेबल नहीं होते हैं। तो इस वजह से गवर्नमेंट ने बहुत सारी अलग अलग स्कीम्स की शुरुआत करी, जिसकी वजह से हमने जो क्रेडिट फ्लो है टुवर्ड्स द फार्म फार्मिंग सेक्टर उसको इंक्रीज़ किया। 2017-18 में गवर्नमेंट ने अराउंड 10 लाख करोड़ फिक्स्ड किया कि इतना हमने टारगेट रखा कि इतना हम फार्मिंग सेक्टर में क्रेडिट देंगे। तो एक गव एक अगर हम देखें तो देखिए एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने एक स्कीम की शुरुआत करी, स्कीम का नाम है इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम। तो इस स्कीम के अंदर क्या है, तो बेसिकली ये जो स्कीम है ये शॉर्ट टर्म क्रॉप लोन के लिए है। बेसिकली ऐसा लोन जिसको एक साल के पीरियड के लिए लिया जाता है अप टू थ्री लाख, यानी कि अगर कोई फार्मर एक साल के लिए तीन लाख तक का, अप टू थ्री लाख यानी कि तीन लाख तक का लोन लेता है तो उसमें जो गवर्नमेंट है उनको थोड़ा सा सबवेंशन देगी, थोड़ा सा काइंड ऑफ सब्सिडी दे देगी। तो उसमें उनका जो इंटरेस्ट होगा वो कम होगा, उनको कम इंटरेस्ट पे करना होगा। तो इंटरेस्ट इसमें जैसे सात प्रतिशत इंटरेस्ट उनको पे करना पड़ेगा फार्मर्स को। एंड अगर वही बात करें, अगर ऐसे फार्मर्स जो अपना लोन का पेमेंट टाइमली करते हैं, उनका ये जो सेवन परसेंट है ये और कम होके कितना हो जाएगा, चार परसेंट हो जाएगा। तो इस वजह से क्या होगा, जो फार्मर्स हैं वो भी अपना लोन को ईजी टाइम में पे रीपे कर पाएंगे और साथ ही साथ उनको ज़्यादा से ज़्यादा लोन मिलेगा। लोन मिलेगा तो वो ज़्यादा फार्मिंग कर पाएंगे, हैंस हमारा प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होगा। तो ये है interest subvention scheme. Crop insurance, तो आप सभी को पता है कि हमारे यहाँ पे देखिए कभी बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है तो कभी हमारे यहाँ पे क्या होता है कि बिल्कुल भी बारिश नहीं होती है, पूरा सूखा पड़ जाता है, जिसकी वजह से फार्मर्स को काफ़ी ज़्यादा लॉस होता है। तो जब गवर्नमेंट ने ये सारी प्रॉब्लम्स देखी तो गवर्नमेंट ने एक स्कीम शुरू करी, नेशनल क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम। इसके साथ अदर स्कीम्स की शुरुआत हुई, जैसे modified national agriculture scheme, weather based crop insurance scheme, then coconut palm insurance scheme. एक नई स्कीम की शुरुआत करी गई जिस जो अभी प्रेजेंटली काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। इसके साथ साथ दो और स्कीम की शुरुआत करी गई, वो है unified package insurance scheme and restructure weather based crop insurance scheme. ये जो ये जो स्कीम है इसको थोड़ा सा और रीस्ट्रक्चर करके यही स्कीम यहाँ पे बात करी गई है। अगर हम प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में बात करें तो इसमें क्या है, अगर हम खरीफ सीज़न के लिए बारे में बात करें तो बेसिकली क्या होता है कि इसको इंश्योर करना है, अपने फसल को इंश्योर करते हैं फार्मर्स। तो इंश्योरेंस के लिए उनको भी तो कुछ पेमेंट करनी पड़ती है। तो बेसिकली वो जो भी टोटल पेमेंट होगा उसका दो प्रतिशत ही केवल फार्मर्स को देना है। रिमेनिंग जो होगा, फॉर एग्जांपल अगर वन फिफ्टी का वो इंश्योरेंस देते हैं तो वन फिफ्टी का टू परसेंट फार्मर्स पे करेंगे, रिमेनिंग गवर्नमेंट पे करेगी। This is for kharif season. Rabi crops होते हैं, राबी क्रॉप्स के लिए कितना है, वन पॉइंट फाइव परसेंट ही केवल फार्मर्स को पे करना है, रिमेनिंग कौन पे करेगा, गवर्नमेंट पे करेगी। ऐसे ही देखिए कमर्शियल क्रॉप्स होते हैं, हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स होते हैं। हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स के लिए कितना प्रतिशत रखा हुआ है कि फार्मर्स को पाँच परसेंट देना है और रिमेनिंग जो होगी वो गवर्नमेंट पे करेगी। तो ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है। इससे क्या होगा, जो फार्मर्स हैं उन पर ज़्यादा लोड भी नहीं होगा और एट द सेम टाइम वो इंश्योरेंस फैसिलिटी का भी लुत्फ़ उठा सकते हैं at the very minimal prices. अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि एग्रीकल्चर कॉस्ट एंड प्राइसेस का एक कमीशन है। तो बेसिकली इस कमीशन की शुरुआत क्यों गई थी, ये जो कमीशन है आप सभी को पता है कि गवर्नमेंट मिनिमम सपोर्ट प्राइसेस या पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन करता है। मिनिमम सपोर्ट प्राइसेस में हम आगे देखेंगे कि क्या होता है। तो बेसिकली उसके अंदर जो प्राइसेस डिसाइड करने होते हैं वो प्राइस का क्या स्ट्रक्चर होगा, यानी कि गवर्नमेंट कैसे फार्मर्स को प्राइसिंग करेगी उनके प्रोडक्शन का, ये बेसिकली कौन डिसाइड करता है, ये commission for agriculture cost and prices करता है। कितने क्रॉप्स के लिए, ट्वेंटी थ्री क्रॉप्स के लिए, ठीक है। तो ट्वेंटी थ्री क्रॉप्स को अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। तो ये जो कमीशन है ये अपनी गवर्नमेंट को रिकमेंडेशन देता है रिलेटेड टू प्राइसिंग कि आ, कितने कितने जो क्रॉप्स हैं उनकी क्या क्या प्राइस सेट करनी चाहिए, ये करता है। हर साल ये गवर्नमेंट को देता है। हर एक साल हमारे जो एमएसपी है वो अलग अलग क्रॉप्स के लिए डिसाइड होते हैं, वो डिसाइड ये कमीशन करता है। और ये पांच कैटेगरीज में करता है। इसने कमोडिटीज़ को पांच ग्रुप्स में डिवाइड किया है, जैसे kharif crops, then rabi crops, then sugar cane, then raw jute and copra. तो बेसिकली ये पांच कैटेगरीज के अंदर टोटल अगर हम क्रॉप्स लें तो टोटल ट्वेंटी थ्री क्रॉप्स हैं अंडर फाइव these categories. MSP पढ़ते हैं तो देखिए क्या होता है, आपको इकोनॉमिक्स में डिमांड एंड सप्लाई का कंसेप्ट पता होगा। आप सभी को पता है कि जैसे सप्लाई बढ़ता है हमारी डिमांड फॉल होने लग जाती है, हमारे प्राइसेस बेसिकली फॉल हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो जाता है तो लोगों के पास ज़्यादा ऑप्शंस होते हैं, तो जो चीज़ ज़्यादा बिकती है, जो चीज़ ज़्यादा अवेलेबल होती है उसकी कीमत कहीं ना कहीं कम हो जाती है। तो increase in supply will always lead to fall in prices. तो जैसे ही प्राइसेस फॉल करते हैं तो मार्केट में क्रैश हो जाता है। क्या होता है कि देखिए जब बम्पर प्रोडक्शन हो जाता है, जब बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हो जाता है फूड ग्रेन्स का, तब फार्मर्स को इतने अच्छे प्राइस नहीं मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक अगर आप बात करें कि टोमेटोज़ अगर ट्वेंटी रुपीज़ किलो बिक रहा था, अब अगर बम्पर प्रोडक्शन हो जाता है तो मार्केट में उसका प्राइसेस हो गया फाइव पर केजी, जो कि पहले बीस रुपये किलो मिलता था, अब वो पाँच रुपये किलो मिल रहा है, तो पंद्रह रुपीज़ का फार्मर्स को लॉस हो जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन में गवर्नमेंट का काम होता है, गवर्नमेंट क्या करती है, इंटरफेयर करती है। गवर्नमेंट फार्मर से क्या करती है, सारा जो प्रोडक्शन होता है वो सारा खरीद लेती है at a pre determined price, यानी कि हर साल जैसे अभी हमने इस कमीशन के बारे में बात करी थी, ये कमीशन क्या करता है, एक स्ट्रक्चर बनाता है कि हर एक प्रोडक्शन के लिए क्या क्या प्राइस सेट है, वही प्राइस की यहाँ पे बात करी गई है। तो हर एक प्रोडक्शन के लिए पहले से डिसाइडेड होता है कि फॉर एग्जांपल कमर्शियल क्रॉप्स की क्या रहेगी, या शुगर केन, शुगर केन का कितने कितने रुपीज़ में वो बिकेगा ही बिकेगा। अगर फॉर एग्जांपल हम टोमेटोज़ की बात करें तो गवर्नमेंट पहले से डिसाइड कर लेगी जो टोमेटोज़ हैं वो पंद्रह रुपये के जी के हिसाब से ही बिकेंगे। अगर मार्केट में से प्राइस कम फॉल होता है, इससे इससे कम हो जाता है प्राइस में भी ten rupees seven rupees पर केजी हो जाता है, तो क्या होगा, गवर्नमेंट ऐसे केस में क्या करेगी, आधे से ज़्यादा जो प्रोडक्शन है टोमेटोज़ का उसको ख़रीद लेगी। तो जब वहाँ पे ख़रीद लेगी तो अब क्या होगा, अब सप्लाई नॉर्मल हो जाएगा, तो सप्लाई धीरे धीरे क्या होगा, कम होने लगेगा। तो सप्लाई जैसे ही मार्केट में फॉल होने लगेगा तो प्राइसेस धीरे धीरे बढ़ जाएंगे। तो इस तरह से गवर्नमेंट क्या करती है, फार्मर्स को एक मिनिमम सपोर्ट प्राइसेस देती है। साथ ही साथ गवर्नमेंट कस्टमर्स के लिए, लोगों के लिए एक स्कीम चलाती है जिसको हम बोलते हैं पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम, पीडीएस चलाती है। पीडीएस में बेसिकली गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट ये एमएसपी प्राइसेस में, एक फिक्स्ड प्राइसेस में राइस, पल्सेस और वीट फार्मर से डायरेक्टली खरीदती है। उनको उतना जो पहले से प्राइस डिसाइडेड होता है उस प्राइसेस में उनसे अपने अलग-अलग एजेंसीज के थ्रू सामान खरीद लेती है, अपने गोडाउन में रखती है और फिर उसी सामान को रैशनलाइज प्राइसेस में, बहुत कम प्राइसेस में लोगों को देती है, जिसको हम राशन स्कीम बोलते हैं। तो ये minimum support and PDS system था। अगर इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी अगर आपको क्लियर नहीं हुआ होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अब देखिए एमएसपी कमीशन डिसाइड कैसे करता है। तो एमएसपी डिसाइड करने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं। सबसे पहले जब वो एमएसपी कमीशन डिसाइड करता है तो वो ये देखता है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, यानी कि अगर हम पैडी की बात करें तो पैडी का कल्टीवेशन में फार्मर्स का कितना प्रोडक्शन में कितना कॉस्ट लगा, कितना खर्चा लगा, पहले तो यहाँ पे वो करा जाता है। प्लस साथ ही साथ में अदर फैक्टर्स भी देखे जाते हैं कि मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई कितनी है, कहीं सप्लाई क्रैश तो नहीं हो गया, कहीं सप्लाई ज़्यादा तो नहीं हो गया, मार्केट में आ, क्या बोलते हैं इंटरनेशनल मार्केट में उसकी क्या डिमांड है, डोमेस्टिक मार्केट में कितनी डिमांड है, इंटरक्रॉप प्राइस पैरिटी क्या है, ये सब अलग अलग फैक्टर्स भी देखता है। तो ये सारे फैक्टर्स को ऐड करके वो फाइनल अपने एक एस्टिमेट बनाता है, जो कि जिसकी वजह से फार्मर्स को लॉस नहीं होना चाहिए। एटलीस्ट इतना होना चाहिए कि फार्मर्स ने जितना खर्चा किया है उसके साथ साथ थोड़ा बहुत उसको प्रॉफिट भी मिल जाए। तो इस तरह से एमएसपी को डिसाइड किया जाता है। बाकी डिटेल में देखिए अब इकोनॉमिक्स में करेंगे तो अभी यहाँ पे ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी आपने ये इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा कंसेप्ट, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट होगा तो आप मेरे को पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। मैंने आपको बताया है, मेरा फेसबुक पेज का भी लिंक दिया है, साथ में इंस्टाग्राम का भी। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you everyone. Agriculture का नेक्स्ट लेक्चर हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट लेसन में, एंड ऑल द बेस्ट.